हेलो दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Neha beauty clinic में। तो आज का जो वीडियो है वो Bob Hair Cut के ऊपर है, वो भी शोल्डर लेंथ और Round Shape में है। और बहुत आसानी से मैंने बताया ही है कि कैसे करके आप Round Shape में Bob Hair Cut कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस लेंथ में हमें बाल कटिंग करना है। आप देख सकते हैं मेरा जो हाथ है वहाँ से हमें बाल शॉर्ट करना है। तो सबसे पहले हम बालों में कटिंग सीट लगा लेते हैं। अब हम बालों को अच्छे से कंघी करेंगे। बाल हमारा आप देख सकते हैं कि किस तरह से बाल है, खूबसूरत है, घना है, थोड़ा बाउंसी है, थोड़ा स्ट्रेट बाल रहता है तो ज़्यादा सुंदर लगता है, पर ठीक है, अच्छा है और घना बाल है और हेल्दी भी है। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं बालों को अच्छे से कंघी करूंगी, पूरा टेंगल फ्री करूंगी। बाल अच्छे से धोया होना चाहिए और उसके बाद हम गीला करेंगे बाल को। बाल को गीला करने के बाद हम अच्छे से कंघी करेंगे। कंघी करके हम अपना सारा बाल को अपने हाथों में ले लेंगे। इस तरह से जिस लेंथ में हमें रखना है वहाँ से हम अपना उंगली में बाल ले लेंगे। बाल को हम एक बार में कटिंग करेंगे। सारा जो साइज का हमें बना है, बनाना है वो हम एक बार में इस तरह से बालों को कटिंग कर लेंगे। उंगली में लिया है बाल और दबा के बराबर से सारा का सारा बाल को हम कटिंग कर लिए हैं। ये हमारा बराबर हो चुका है। अब हमें राउंड करना है। अब हम बीचों बीच बाल को दोनों साइड में डिवाइड कर लेंगे और कंधे के साइड आ जाएंगे। एक साइड का बाल लेके आधा बाल को एक साइड कंधे के तरफ लेके आ गए हैं और अच्छे से कंघी करेंगे और एकदम कंधे के पास हम हाथ रखे हैं और सर को थोड़ा अपोजिट में झुकाएंगे और उंगली में बाल लेंगे। हाथ को हमने बिल्कुल सीधा रखा है कंधे के हिसाब से, कंधे के सामने से, और पीछे का बाल का गाइडलाइन मिल गया है तो आगे का जो बाल है उसके बाद जो एक्स्ट्रा आ रहा है उसको गाइडलाइन में जाके मिला देंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने अपने उंगली में बाल को दबाया और पीछे का गाइडलाइन से जाके हमने मिला लिया। अब देखिए बाल कितना अच्छे से राउंड हो गया है, एकदम परफेक्ट राउंड होता है इस तरह से।
अब हम दूसरे तरफ भी बिल्कुल सेम तरीके से आ जाएंगे। जो बाल हमने छोड़ा था वो बाल को फिर से हम दूसरे तरफ लेके आ गए हैं। कंधा के पास, एकदम बिल्कुल कंधा के पास आ जाएंगे, जहाँ से, जैसे कि हम पहले कंधा के तरफ जहाँ से थे दूसरी तरफ भी बिल्कुल वहीं से आएंगे। उंगली में बाल दबाएंगे और सर को थोड़ा अपोजिट में झुका के रखा है हमने। अब हमारा जो गाइडलाइन पीछे का है वहाँ से हम कटिंग करते हुए एकदम कंधा के पास जो उंगली में हमने बाल दबाया है सारा का सारा बाल कटिंग कर लेंगे। इस तरह से कटिंग हमारा हो गया है। अब देखिए कितना अच्छा से राउंड हो गया है, दोनों साइड बिल्कुल बराबर से राउंड हुआ है, एकदम लाइटली जैसे हमें Bob Hair Cut में राउंड करना होता है उस हिसाब से ये राउंड हो गया है। अब हम आगे के तरफ आ जाएंगे। आगे के तरफ का बाल को कान का पीछे का सारा बाल को लेके आगे की तरफ आएंगे, हाथ में अपना बाल लेंगे आगे की तरफ से और अब थोड़ा थोड़ा करके हम कटिंग को मिला लेंगे, क्योंकि आगे का बाल थोड़ा सा निकलेगा तो उसको थोड़ा सा राउंड कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा राउंड करेंगे, क्योंकि हम Bob Hair Cut कर रहे हैं, you cut नहीं कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से हमें बाल को सिर्फ राउंड करना है, बहुत ज़्यादा यू नहीं करना है। तो उसके बाद जो है फिर से हम दूसरे तरफ भी कान के पीछे का बाल को आगे लेके आ गए हैं, अपने हाथों में लिए हैं और जो गाइडलाइन बना था उसी के हिसाब से अब जो हमारा थोड़ा थोड़ा आ रहा है बाल उसको हम इस तरह से छांट लेते हैं। ये देखिए बाल हमारा छट गया है। अब हम इसका जहाँ से ये मांग करती है वहाँ से मांग कर लेंगे अच्छे से और बाल को चेक करेंगे। ये देखिए बाल कटिंग हो गया है। अब अंदर का बाल अगर कहीं से निकलेगा तो हम उसको छांट लेंगे। उसके बाद बाल को हम सेट कर लेते हैं। अब की बार जो हम बाल सेट कर रहे हैं वो नीचे से लेके ऊपर के तरफ कर रहे हैं, यानी कि हमारा सेटिंग ऊपर के तरफ जाएगा। तो हम रोलर कम को ऊपर से सेटिंग किए हैं और इस तरह से बाल को हम सेट करेंगे। तो बाल कंघी को इस तरह से ऊपर की तरफ हम लगाएंगे, अपने उंगली से दबाएंगे और बाल को पहले हम ऊपर का बाल को सेट करेंगे, फिर नीचे का बाल को इस तरह से रोलर कंघी को घुमाते जाएंगे और ड्रायर को चलाएंगे।
इस तरह से देखिए हम किस तरह से बालों को पकड़े हैं और ड्रायर को चला रहे हैं। पहले ऊपर की तरफ का बाल को हम सेट करेंगे, फिर नीचे जो है रोलर को हम इस तरह से बाल को फंसा के नीचे घुमा घुमाएंगे। इस तरह से उंगली में अपना बैलेंस बनाएंगे बाल का और ये नीचे का बाल इस तरह से रोलर को घुमाते जाएंगे और ड्रायर को ऊपर की तरफ रख के चलाएंगे। थोड़ा थोड़ा बाल को लेके इसी इसी तरह से हम करेंगे। यही चीज़ अगर हमें अंदर की तरफ अगर हमको मोड़ना रहता है बाल तो हम ये ड्रायर को ऊपर की तरफ बिल्कुल सेम रखेंगे, लेकिन रोलर कंघी को हम अंदर से सेट करेंगे। तो उसी हिसाब से हमारा सेटिंग होता है बाल। जैसे हमें सेटिंग करना है, ऊपर की तरफ करना है तो हम रोलर को ऊपर की तरफ सेट करेंगे और अगर अंदर सेट करना है तो हम रोलर को अंदर की तरफ सेट करेंगे। तो उसी हिसाब से हम इस तरह से रोलर कंघी को घुमाते जाएंगे और अच्छे से सेटिंग करते जाएंगे। तो देखिए बाल हमारा सेट हो हो गया है और बाल किस तरह से कटिंग हुआ है, कैसे सेट हुआ है, कितना आसानी से हुआ है, आप देख सकते हैं बाल कैसा लग रहा है। और ये हमारा नीचे का बाल है, बहुत सारा बाल कटा है। तो आप लोग हमेशा कमेंट करते हैं कि नीचे का बाल दिखाइए, तो ये नीचे का बाल है। तो अगर आपको मेरा कटिंग अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल पे जाके बहुत सारा कटिंग है, आप देख सकते हैं। और सबसे मेन बात कि वीडियो में व्यूज़ तो बहुत आता है, लेकिन लाइक करने में बहुत बहुत कंजूसी होता है। प्लीज़ लाइक कर दीजिए, उसका कोई खर्च नहीं होता है, उससे हमारा मनोबल बढ़ता है कि मैं फिर से वीडियो बनाऊं आप लोग के लिए। तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके मेरा वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें और शेयर भी कर दें और कमेंट करके बताएं कि आपको आगे क्या सीखना है। तो देखिए उसी हिसाब से मैं वीडियो बनाऊंगी। तो देखिए ये बच्ची कितना खुश है, बहुत प्यारी सी है, क्यूट है और इतना खुश है अपने बालों को लेके कि एकदम दिखा रही है कि कैसा उसका बाल दिखता है। तो मेरा वीडियो तो कंप्लीट हो गया है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.